तेज पंजाब विच्चुक्यासी एक तुमे वीर्दा भाः जात ता जट ते यार गंडासा कुत तो पीओ सरदा सौसा मील ते डंके चट दे तके जेडा पासा जट ते वडखरासी करदा जट तेज गंडासा भुजी आक विच्च दबया हर एग रुक्या तोला पुत्तर सी जट ता यारा नाम सी जिसका मौना बिस्मिल्ला वस्लात वस्लात वस्लाम अला रसूल्ला वेल्कम बैक टू माय यूट्यूब चैनल आज मैं आपको दोंगा मौला जट का रिविव यह मौवी मैंने 10 दिन पहले देखी थी दुबई में मौल अफ दी एमिर्स में उस वीडियो की लिंक मैं इस वीडियो के इंड में दाल दोंगा आज मैं आपको डिसकस करूँगा करेक्टर्स के बारे में और जैनल स्टोरी प्लॉट डीटेल में जाओंगा एक कि बाद एक तो मौल अजट का रिविव श्रू करते हैं पहले हम बात करते हैं मौवी इन जैनल के बारे में तो अच्छी मुवी है और अच्छी कोशिश है इनकी मुवी की डिरेक्शन अच्छी है स्टोरी अच्छी है एफएक्स उन्होंने अच्छी दाले है साउंड अच्छा है तो इन जर्रल अच्छी मुवी है और इसको कितने स्टार्ट मैं दूंगा आप इस वीडियो को एंड तक देखें ताके आपको पता चलेगा कि मैंने तो किसा कितने स्टार्ट दी है स्टोरी के बात करते हैं ऐसा लगता है कि जो राइटर है उसके दमाग में कहीं ना कहीं लाइन किंग होम रही थी वो मफासा वाली मूवी जिसमें दो शेड नहीं रह सकते है उसके एक फील आती है मूवी के अंदर और डिरेक्शन में भी लगता है कि गलाइडियेटर की मूवी से जो डिरेक्शन है थोड़ी बहुत मिलती है इस्पेशली जो फाइट के सीन्स है वो गलाइडियेटर की मूवी से काफी मिलते है बस अको लोग गलाइडियेटर की जो जड़ी है वो में सिंक्ती बना वो जो रिंग में जो फाइट होती है कॉस्ट्यूम्स आइवरिज है और खासा जो लेडी से जो कॉस्ट्यूम्स है वो पूरी मुवी में चेंज नहीं होते है विच एक धाई तीन घंटे की मुवी में जैसे के माहिरा खान ने सिर्फ एक रेड़ जोड़ा पैना वाई शुरू में भी एंड में भी अब बात करते हैं में कारेक्टर मौला जट के बारे में तो मौला जट के बारे मुझे ऐसा लगता है कि डायलाग डेलिवरी जो है वो इतनी स्ट्रॉग नहीं थी उसका गेट अब भी इतना स्ट्रॉग नहीं था मैं कंपएर कर रहा हूँ दूसरी मुवी से भी और जो इस मुवी का विलिट था नूरी नत उस से भी तो तो ऐसा लग रहा था कि शोले मुवी में अमीता की बज़ाए अगर राजिश खन्ना को डाल दे तो वो अला ही रौला लो का रहा था वो एक कमेंट है मुवी को देखे रहे हैं मुझे तकरीम दस दिन हो गए और मुझे मॉला जट क्या उस का कोई खास टायलग में दमाग में तक याद नहीं मुझे कमपेर टू अधर कारेटर जिसके बारे मैं अभी आगे में जाऊंगा तो मॉला जट का इटसेल्फ इतने कोई ऐसे कोई डाल लग था नहीं जो दमाग में रह जाए और सिर्फ एक सी मुझे ऐसा लगता है जिसमें वो हीरो टाइप या हीरो उसके कारेटर स्टॉंग ली आया था वो जब प्रिजन में होता है नूरी नत जो इसको कैद करता है एंड की तरफ तो वहां के जो डाल लग डिलिवरी है और वहां का जो उसके अटिंग वो थोड़ी इंप्रिसिफ है यह द्रामे से भी इंट से आपकर के लेख कर ले Ganze हैं वहां पे भी आस आपके बहुत स्ट्रोंग विलिंस आएं लेकिन कभी भी जो में प्रिण थेरो था उसका रोल या उसकी इंपोर्टन्स कभी कहीं कम नहीं लगी उसकी डायलब डिरुविड लिए आप, आप उसकी आक्षिन उसकी आक्टिंग देख लें इसमें लगता है कि जो मेन कारेक्टर है मौला जट का उसमें कहीं न कहीं थोड़ी सी कमी लगाती अब आते हैं जो इस मुवी का विलेन है, नूरी नत उसके बारे में, तो नूरी नत के बारे में, I have all good things to say, उसकी एक्टिंग वह अची थी, उसके डायलॉग देलिवरी बहुत ची है, उसका गेट अच्छा है, उसका गेट अच्छा है, कास्टिम अच्छा है, everything suits the character, और वो लगता है, नूरी नत अच्छी जो विलेन है, वो लगता है कि वो अच्छी हीरो है इस मुवी का, यह मेरा इंप्रेशन है, आपको कैसा लगता है, यह मुवी देखे, खुद समझते हैं, मझे लगता है कि नूरी नत का character बहुत ही अच्छा है, उसने प्ले किया है, नूरी क जब खाना खा रहा होता है उस पे वो बंद अटाइक करने आते हैं, तो वो कहता है कि जाना है सोड़या, रोटी छोर के तैनू खा लेवाँ, डायलॉग देलिवरी यह कंपेरिशन आप और भी चेक कर सकते हैं, जब मॉला जड़ा जब जाता है नतों के पास, जब नूरी जड़ा के विलेज में तो उसमें भी आप चेक कर सकते हैं, डायलॉग डिलिवरी में, एंड में भी जब लास्स सीन होता है, फाइटिंग का जब जाता है, जब मॉला जड़ा जड़ा करने के लिए नूरी नत को उसमें भी जो दोनों के गरब डायलॉग कर करें, मेरा अप जड़ा जाता है, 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 जड़ा जात कैمपे जब जाता है उन दोनों सीर्ण में जो डायलोग्स हैं वो नूरी नत के ही आउस्टेंडिंग है और इसी की डिलिवरी बेता है जब वो जाता है नूरी नत जटों के पास तो वहाँ पे जाको जिस तरह हस्ता है और डायलॉग में ज़ भूलता है कि बेफिकर हो जा सूनया, दसांगा, नाम भी दसांगा और फिर जो कहता है कि मजा करेंगा तु मर जांगा और जब मौला जाता है अपना बदला लेने के लिए नतों के कैम्प में तो वहां पर भी नूरी नत ताली वजाते वे आता है और कहता है के बसकर सोने या बसकर सद्का दे देगा चड़ा और उसका जब बाप बोलता है कि सारे नत नानू जमा कर ले है जितने सारे पूर सबको मार ले बहुत मुश्किल आदि मारने है तो वह नूरी नत जब अपने बापो खुब डाटता है और कहता है के बंद कर अपना बॉग गजर कीफ़े सारा $ suspicion तीसरा मेल करेक्टर होता है माका मकह करेक्टर बहुत इसना चप ले किया है उसकी भी आक्टिंग अच्छी है जो रोल ईसको दीा गया था तो अभी एक डालग में याद रह गया है और जब जाता है जटों के विलेज पे तो जाके बांकी जा रही है तो इसके डालग डिलिवरी अच्छी है माके के वारे में एक बहुत बहुत मुझे वो कैरेक्टर नहीं इंडियन मुवी में जब खलनायक में ता किसमें ता बैड मैन ये तो फेल हो गया के सरिया उस टाइब कुछ लोग आता है इसके माके करेक्टर में अब आते हैं फीमेल करेक्टर्स के उपर और सबसे पहले सबस तीवी में एक्टिंग करना चाह रही है या कोई ड्रामा सीरिल कर रही है मेरखान से लगता है उसकी एक्टिंग एवरिज थी डायलॉग डिलिवरी भी कंपेर तो दी अधर फीमेल कारेक्टर जिसके बारे में आपको बताऊंगा इतने स्ट्रांग नहीं थे और सम्हाव बिग स्क्रीन में वो कहीं फिटनी हो रही थी सिर्फ आखरी में जो उसका जिसीन होता है जब मौला जब फाइट करने जा रहा होता है तब उसका जब डायलॉग है वो थोड़ा वो सीन थोड़ा वो अच्छा था वो क्या कहती है वो हाँ नूरी की बोटी बोटी करके बारा जा मायरा खान का वो डायलॉग अच्छा था किसी नू करनो जाके चप्टी पाने दा सवादी कुछ वहा रहा था जैसे मैंने आपको बताया है कि मुवी में कॉस्ट्यूम्स थोड़े बिलोपार लगे मुझे मायरा खान का भी दब खादी एकी रेड किलर में दाता नदर आई है लेकिन अमेमा जो दूसरी एक्ट्रिस थी दोरा नहीं दोरा नहीं दारो दारो उसका नाम होता है और उसका कास्म फिर भी सही था मुवीज में सूट करा था कारिक्टर को इसकी जो एक्टिंग है दारो की वैटर है मायरा खान से उसकी डायलोग डिलिवरी बहुत बहुत बेतर है, बहुत स्ट्रॉंग कारेक्टर था और इसने डायलोग डिलिवरी बहुत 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 दुश्वना दी नस्लानु दावा करके चाहा आला खोती पे वापस आ गए तो वो डायलोग भी उसने पहुँ अच्छा बोला था वो सीन भी अच्छा था उसका और एक बाद आपने नोट की होगी के अमेमा के एनवी माह आता है और मलेक के शुरूरी माह आता है और यह मैं बताओंगा नहीं मौला ने जो उसका जवाब दिया था वो डायर वो तो उसमें भी इसकी अच्टिंग और पहुचा है उसने पना प्ले किया एक और कमेंट है के जो गाओं का फेरिस वील लिगा है वड़ा आला दिगा है वो जो माहरा खान और उसमें थोड़े तो वाइटिंग रिंग चलाता था गूव मिठापान मसाले वाले लग रहा था एक खातून भी ती असके अंदर जो हर्थ हुदर में यू हो जाती थी नहीं हो जाती थी इंद मांके की इसको मांका उठागी लेकर आता है उसमें कुछ मूब से कुछ बोला नहीं हर्थ और उसकी वज़ा यह है कि आप जब मुवी से बहार आते हैं तो do you want to go back and watch the movie again? मेरा खायल से बहुत यह majority लोग होंगे जो इस मुवी को दूसरी पर नहीं देखना चाहेंगे अब आप बोलेंगे यह थी कि एक art character movie थी art movie थी blah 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 तो इसका अगला question यह है कि were you entertained movie से? जब आप movie थेटर से भार निकल रहे थे, did you feel entertained? तो मेरा अपनों अपीनियन यह है कि I don't think I was entertained हाँ movie भोग अची थी पहले बताया, direction अची थी, story भी अची थी बटिव एक इंटर्टेंड वाली फिलिंग होती ना वह नहीं आ रहे थी अब आप कंपर कर लें दूसरी मुवी से एविन पाकिसानी मुवी से कंपर कर लें एक मुवी थी वार वार को देखके जब उसमें बड़ा वाइलिंस था वो भी एक्षिन थिल्लर सब था उसको जब मेरे अपना उप्रियन था कि I felt more entertained and I probably could watch that movie again तो मेरा ख्याल है कि this movie I'll give it four out of five stars और एक कमेंट और के बहुत लोगों ने मुझे का है कि ये पाकिसानी मुवी थी इसमें बहुँ अच्छे ग्राफिक्स डालें एक पाकिसानी मुवी बहुँ बहुँ अची भई ये थे वार वॉज आलसो उसकी भी जो डिरेशन थी और एफएक्स थे वो भी अच्छे थे और यह बात छोड़ दें कि हम जिस एज में रह रहे हैं, डिजिल एज में वेसोर्सेस पाकिसान के पास भी है तो आज आज आप कंपेर करें पाकिसानी मूवी को इंटनेशनल स्कृीन पे आप कंपेर करें उसको बॉली वोड और हॉली वोट की जो मूवीज हैं वो भी जो उनकी अच्छी मुवीज हैं तो यह बात करना कि पाकिसानी मुवी ने अफेक्स दाले आज के जमाने में अच्छी में अच्छी मुवीज दाले तो इसमें ग्राफिक्स का दातर काम है अल कंप्यूटर एड़िट तो उसमें जो है तो इसके साथ मैं अपने रिविव एंड करूंगा होफ यह आपको पसंद आया होगा कोई बात बुली लगी होगी उसके लिए मैं पर मादरत करता हूँ और आप इस वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहें वाचित बेएक यूट्यूब चैनल थैंक यू